Hello Friends, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BA Study में। दोस्तों अगर आप BA में हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ जाकर के सबसे पहली चीज़ कि आप इस चैनल पे विजिट करो और जाकर के देखो ये चैनल आपके लिए कितना वैल्यूएबल है। इस पर आपको BA से रिलेटेड साढ़े आठ सौ वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड हो चुके हैं और आप जिस समय ये वीडियो देख रहे हैं हो सकता है उस समय तक आपने नाइन हंड्रेड भी कंप्लीट कर दिया हो। तो आप जाकर के चैनल पर विजिट जरूर कीजिएगा। आज की क्लास हमारी होने वाली है BA 1st year का। BA 1st year के education से रिलेटेड top 100 questions जो कि आपके रिपीटेडली बार बार आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, वही क्वेश्चंस हम लेकर के आए हैं और 100 क्वेश्चंस की हम एक सीरीज कंटिन्यू कर रहे हैं जिसमें हमारा ये आज का पहला वीडियो है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन है, आपका ऑप्शंस है क्वेश्चंस के लिए आप देख सकते हैं, शिक्षा का अर्थ है। शिक्षा का क्या अर्थ है? आपके ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए सीखना एवं सिखाना, बी ऑप्शन है सीखने सिखाने की क्रिया, सी ऑप्शन है सीखना एंड डी ऑप्शन है आपका सिखाना। तो इन चारों में जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर वन सीखना और सिखाना। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा दूसरे नंबर का कि किसका कथन है कि मनुष्य अंतर्निहित पूर्णता की अभिव्यक्ति करना ही शिक्षा है। मनुष्य का अंतर्निहित पूर्णता जो है उसकी अभिव्यक्ति करना ही शिक्षा। आपके ऑप्शन है महात्मा गांधी, बी ऑप्शन है पंडित जवाहरलाल नेहरू, सी ऑप्शन है राजा राम मोहन राय एंड डी ऑप्शन है आपका स्वामी विवेकानंद। तो इन चारों में जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका option number D Swami Vivekananda. अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका तीसरे नंबर का क्वेश्चन कि किसका कथन है कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का निर्माण होता है। आपके ऑप्शन है option number A Gandhi, B option है सुकरात, सी ऑप्शन है अरस्तु एंड डी ऑप्शन है आपका प्लेटो। तो इन चारों में जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका option number C. Option number C क्या है आपका? अरस्तु। अरस्तु ने कहा था कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मनुष्य का यानी कि मन का निर्माण होता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका फोर्थ नंबर का क्वेश्चन कि शिक्षा एक द्विध्रुवीय प्रक्रिया है, यह किसका कथन है? आपके ऑप्शन है option number A Dewey, option number B Rusk, option number C है Adams and option number D है आपका पेस्टोलॉजी। तो इन चारों में जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी। ये एडम्स का कथन है कि शिक्षा एक द्विध्रुवीय प्रक्रिया है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा पांचवें नंबर का क्वेश्चन कि शिक्षा का अंग है। शिक्षा का अंग क्या है? आपके ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए शिक्षार्थी, शिक्षक और पाठ्यक्रम, या बी ऑप्शन है आपका शिक्षार्थी, शिक्षक और विद्यालय, सी ऑप्शन है आपका विद्यालय, समाज और पाठ्यक्रम एंड डी ऑप्शन है आपका शिक्षक, शिक्षार्थी और समाज। तो इन चारों में जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका option number A. Option number A आपका करेक्ट है, शिक्षार्थी, शिक्षक और पाठ्यक्रम। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा सिक्स नंबर का कि शिक्षा के व्यापक अर्थ के अनुसार शिक्षा की जो प्रक्रिया है वो चलती है कब तक? आपके ऑप्शन है केवल बाल्यावस्था तक, बी ऑप्शन है केवल युवावस्था तक, सी ऑप्शन है आपका जब तक विद्यालय में रहें और डी ऑप्शन है आपका जीवन पर्यंत। तो इन चारों में जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी जीवन पर्यंत। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन है सेवंथ नंबर की शिक्षा क्या है? शिक्षा क्या है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन नंबर ए अंतर्निहित शक्तियों का सामंजस्यपूर्ण विकास, बी ऑप्शन है स्वयं की अनुभूति, सी ऑप्शन है व्यक्ति तथा समाज के मध्य होने वाली अंतःक्रिया एंड डी ऑप्शन है आपका सेवंथ नंबर का उपरोक्त सभी। तो इन चारों में जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है एट नंबर कि शिक्षा के विषय में क्या सही नहीं है। आपके ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए शिक्षा एक सतत प्रक्रिया है, बी ऑप्शन है शिक्षा एक त्रिध्रुवीय प्रक्रिया है, सी ऑप्शन है शिक्षा केवल साक्षरता है एंड डी ऑप्शन है आपका शिक्षा कला और विज्ञान है। तो इन चारों में जो आपका करेक्ट आंसर है कि शिक्षा के विषय में क्या सही नहीं है, तो आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, शिक्षा केवल साक्षरता नहीं है, ये सही नहीं है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन, वो क्या कह रहा है कि शिक्षा व संस्कृति है जो साभिप्राय हर पीढ़ी द्वारा अपने उत्तराधिकारी को दी जाती है, ऐसा किसने कहा। आपके ऑप्शन है option number A Ottaway, option number B J S Mill, option number C Mahatma Gandhi and D option है आपका मैथ्यू अर्नाल्ड। तो इन चारों में जो आपका करेक्ट आंसर है नाइन्थ नंबर क्वेश्चन के लिए वो है आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, ओटावे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका टेंथ नंबर का कि किसने कहा सा विद्या या विमुक्त, सा विद्या या विमुक्त का कथन किसने कहा। आपके ऑप्शन है शंकराचार्य, बी ऑप्शन है वशिष्ठ, सी ऑप्शन है विवेकानंद एंड डी ऑप्शन है आपका द्रोणाचार्य। तो इन चारों में जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए शंकराचार्य ने ये कहा है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका इलेवेंथ नंबर का, क्या कह रहा है इलेवेंथ नंबर का क्वेश्चन कि शिक्षा नैतिक चरित्र का उचित विकास है, ऐसी परिभाषा किसने दिया है। आपके ऑप्शन है option number A Dewey, B option है प्लेटो, सी ऑप्शन है रूसो एंड डी ऑप्शन है आपका हर्बर्ट स्पेंसर। तो इन चारों में से कौन सा आपका करेक्ट आंसर है इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन के लिए, तो वो है आपका option number B, option number B आपका करेक्ट है प्लेटो। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका कि किसने कहा कि शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक और मनुष्य के शरीर, मन तथा उसकी आत्मा के सर्वोत्तम गुणों का विकास है। आपके ऑप्शन है option number A Rabindranath Tagore, B option है आपका टीपी नंद, सी ऑप्शन है Mahatma Gandhi and D option है आपका स्वामी विवेकानंद। तो इन चारों में जो आपका करेक्ट आंसर है ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन के लिए तो वो है आपका option number C Mahatma Gandhi. अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका थर्टीन नंबर का क्वेश्चन कि एडम्स के अनुसार शिक्षा एक कैसी प्रक्रिया है। आपके ऑप्शन है दो त्रिमुखीय प्रक्रिया, बी ऑप्शन है दोमुखी प्रक्रिया, सी ऑप्शन है गत्यात्मक प्रक्रिया, डी ऑप्शन है आपका सतत चलने वाली प्रक्रिया। तो तीस तेरहवें का आपका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी द्विमुखीय प्रक्रिया। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका चौदहवें नंबर का क्वेश्चन कि एक स्वस्थ शरीर में एक स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण करना ही शिक्षा है। आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन नंबर ए अरस्तु का कथन है, बी ऑप्शन है स्पेंसर का कथन है, सी ऑप्शन है डीबी का कथन है एंड डी ऑप्शन है आपका प्लेटो का कथन है। तो इन चारों में जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए। ये क्वेश्चन आपसे ऑलरेडी हो चुका है।
अगला क्वेश्चन है आपका पंद्रहवें नंबर का कि शिक्षा क्या है? क्या है शिक्षा? आपके ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए शिक्षा एक पुस्तक है, बी ऑप्शन है शिक्षा ज्ञान तथा अनुभव प्राप्त करने की प्रक्रिया है, सी ऑप्शन है शिक्षा एक वस्तु है एंड डी ऑप्शन है आपका शिक्षा एक व्यवसाय है। तो इन चारों में जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, शिक्षा ज्ञान और अनुभव प्राप्त करने की क्या है, एक प्रक्रिया है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा सिक्सटीन नंबर का कि शिक्षा के घटक हैं, क्या घटक हैं? शिक्षा के उद्देश्य, शिक्षण, मूल्यांकन या सभी। तो इन चारों में जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है सेवनटीन नंबर, शिक्षा है क्या है? एक किताब है, एक वस्तु है, एक व्यवसाय है, ज्ञान और अनुभव है। क्या है शिक्षा? तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, ज्ञान और अनुभव है शिक्षा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका एटीन नंबर का कि किसने कहा कि शिक्षा मनुष्य की आंतरिक शक्तियों का स्वाभाविक सामंजस्य पूर्ण प्रगतिशील विकास है। आपके ऑप्शन है पेस्टालॉजी, बी ऑप्शन है महात्मा गांधी, सी ऑप्शन है रविंद्रनाथ टैगोर, डी ऑप्शन है आपका इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर, क्वेश्चन नंबर आपका 18 है, इसका करेक्ट आंसर है option number A Pestalozzi. Pestalozzi आपका करेक्ट आंसर है इस नंबर क्वेश्चन के लिए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, 19 नंबर क्वेश्चन, ये क्या कह रहा है? शिक्षा द्विध्रुवीय प्रक्रिया है, इसके दोनों ध्रुव क्या है? आपके ऑप्शन है शिक्षक और प्रशिक्षण, बी ऑप्शन है शिक्षक और छात्र, सी ऑप्शन है पाठ्यक्रम और छात्र एंड डी ऑप्शन है आपका पाठ्यक्रम और शिक्षक। तो इन चारों में जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, शिक्षक और छात्र द्विध्रुवीय प्रक्रिया के ध्रुव हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षा का शाब्दिक अर्थ नहीं है? क्या शाब्दिक अर्थ नहीं है? आपके ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए नियंत्रित करना, बी ऑप्शन है बाहर निकालना, सी ऑप्शन है पढ़ाना एंड डी ऑप्शन है आपका मुक्ति प्रदान करना। तो इन चारों में से कौन सा आपका करेक्ट आंसर नहीं है? तो वो है आपका option number D. Option number D आपका करेक्ट नहीं है, क्या? मुक्ति प्रदान करना। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका 21 नंबर का क्वेश्चन कि आधुनिक शिक्षा प्रणाली कही जाती है। आधुनिक शिक्षा प्रणाली कैसी है? आपके ऑप्शन है शिक्षा तथा प्रशिक्षण, ऑप्शन नंबर बी शिक्षक तथा छात्र, ऑप्शन नंबर सी पाठ्यक्रम तथा छात्र एंड ऑप्शन नंबर डी पाठ्यक्रम तथा शिक्षक। तो इन चारों में जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, पाठ्यक्रम और छात्र ही आधुनिक शिक्षा प्रणाली हो चुकी है कि पाठ्यक्रम होना चाहिए और छात्र अपने हिसाब से कहीं से भी ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं से भी पढ़ सकता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका 22 नंबर का क्वेश्चन कि आत्मानुभूति और आत्मअभिव्यक्ति का शैक्षिक उद्देश्य संबंधित है किससे? आपके ऑप्शन है शिक्षा के व्यक्तिगत उद्देश्य से, या बी ऑप्शन है शिक्षा के सामाजिक उद्देश्य से, या सी ऑप्शन शिक्षा के नैतिक उद्देश्य से, या डी ऑप्शन शिक्षा के राष्ट्रीय उद्देश्य से। किससे संबंधित है? तो आपका इसका करेक्ट आंसर होगा आपके ऑप्शन नंबर वन, शिक्षा के व्यक्तिगत उद्देश्य से। अगला क्वेश्चन है आपका 23 नंबर का क्वेश्चन, वो कह रहा है कि शिक्षा मनुष्य की जन्मजात शक्तियों का स्वाभाविक समरस और प्रगतिशील विकास है। यह कथन किसका है? आपके ऑप्शन है option number A Froebel, option number B Pestalozzi, option number C Dewey and option number D है आपका स्पेंसर। तो इन चारों में आपको बताना है कौन सा करेक्ट आंसर है 23 नंबर क्वेश्चन के लिए। तो इसका जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी पेस्टालॉजी।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका 24 नंबर का क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किसके अनुसार शिक्षा त्रिध्रुवीय प्रक्रिया है? आपके ऑप्शन है रूसो, बी ऑप्शन है प्लेटो, सी ऑप्शन है डीबी एंड डी ऑप्शन है आपका एडम्स। तो इन चारों में जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका option number C, John Dewey. अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका 25 नंबर का क्वेश्चन कि किसने कहा कि शिक्षा मानव के अंतर्निहित देवत्व का प्रकाशन करता है? ये देवक्त नहीं है, ये देवत्व था, टाइप करने में थोड़ी प्रॉब्लम हो गया था, तो देवत्व है। तो कौन सा आपका जो है अंतर्निहित देवत्व का प्रकाशन करता है? आपके ऑप्शन है, किसने कहा था? श्री अरविंद ने, बी ऑप्शन है महात्मा गांधी, सी ऑप्शन है रविन्द्रनाथ टैगोर एंड डी ऑप्शन है स्वामी विवेकानंद। तो इन चारों में जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका option number D, Swami Vivekananda. तो ये था दोस्तों हमारा आज की क्लास। आज हमने 25 क्वेश्चन तक कवर कर लिया है। तो हमारी पहली क्लास में कितना हमने कवर कर लिया? 25 तक। हमें 100 क्वेश्चन कवर करने हैं, तो हम चार क्लासेज में 100 क्वेश्चन कवर करने वाले हैं। तो प्लीज अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अगर आपको ये वीडियो वैल्यूएबल लग रही है, अच्छी लग रही है, तो प्लीज इसको लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड सर्कल में सभी को शेयर कीजिए ताकि उनकी भी आपकी वजह से हेल्प हो सके। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।